या यह कहें कि मैं संजे गांदी जी से परसनली इंप्रेस हो गया क्योंकि संजे गांदी के बारे में था कि एक अग्रेसिव लीडर है वो ये गलत धारना है कि मुझे प्रधान किसी ने बनने नी दिया बिनोज शर्मा जी चंडीकर के देक्ष रहे बहुत अग्रेसिव देक्ष माने जाते हैं पावन बंसल जी खुद देक्ष रहे तो मैं इन से अपने आपको कभी बड़ा नहीं माना मैं मानता हूँ कि ये पार्टी के अंदर पद हो या कुछ हो जिस सबको बांट के मिलने चाहिए मेरा आपने जिकर किया कि मेरा और विरोधी पार्टीयों के साथ भी मेरे सबंद है ये शायद मैंने पंड़ दॉल्तरामजी से सीख़ा है ना पंजाबी में गड़े नाल कटा बंदेना मैंने ऐसा कटा बंदा गड़े के साथ के भी अगर वो मानते तो गाउं की हालत बहुत बढ़िया हो जाती तीस परसेंट में जब अगर तीन हजार करोड़ है तो नौ सो करोड़ रॉपया बनता है शेयर हमारा गरान्ट शावड़ गल्त इस्तमाल करती है गरांट वह होती है जिसे नो सो करोड़ के अलग मिलनी है हमें ठीक है नमस्कार अजाब सत्स्विकाल आज दैनिक अर्चप्रकाश समाचार पत्रख्मू और मीडिया ग्रूप में एक खास सक्षियत हमेरे साथ मिश्टर सुबाश चावला खुबाश चावला वैसे किसी परीजे का मौताज नहीं है चंडिगर्ड ही नहीं बलके बहुत पंजाब हर्याना और केंद्र में भी खुबाश चावला का नाम इसलिए भी जाना जाता है कि वह अखिल वारती कॉंग्रिस को मेटी के भी सबस्ते हैं लेकिन अगर हम उनको किस पिछले 45 साल में चंडीगर में रहते हुए उन्होंने कॉंग्रस का ठीक है उसके कॉंग्रस में रहते हुए सेवा किया लेकिन उनका नाम कॉंग्रस से हटकर भी जो है समाज में समाज से वी की तौर पर जाना जलता है इतना ही नहीं वो ना केवल पार्टी में लोग प्रि क्या है समापित करूगा फिर उनके साथ बात चीत नरेंदर मोदी जो आज देश के प्रधान मंत्री हैं वो चंडीगर में रहे जब वो यहां के प्रभारी थे भारती जंता पार्टी के हरैना की यहां माचल के भी रहे परबारी तो वो पर सुभास चावला को अब भी पहचानते हैं कई वार उनकी बुलाकात होती है तो उनको नाम से बुलाते हैं खैर इसका यह मतलब नहीं लिया जा सकता कि वो कहीं बाजबं में चले जाएं यह बात में इसलिए बताना चाहता हूं कि और भी बहुत सी पार्टी है जहां पर उनकी लोग प्रियता उनके साथ ने सबका बराबर बना हुए तो सुभास चावला जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे व तरिकारता में शुरू हुए तो मैं अपनी बातित को थोड़ा शार मुझे तीक्षे अंदाज में शुरू करनी पड़ती है क्योंकि कई बार जो अच्छाईयां होती है ना वो विपक्ष को कचोटती है कि यार ये ऐसा क्यूं है मैं विपक्ष की तरफ के कह लीजिए कि कह को इसी ऐसी जादू की छड़ी है या कि यह अलू है जो सबस्वजी में मिल जाता है कोई परधान आजाए कोई मेंबर पार्लिमेंट हो जाए तो सुभास चावला जो है चंडीगर की जो कॉंग्रेस कमेटी है उसमें उसका आस्तित्व और उसकी पकड़ मजबूत हमेशा स बनी रही है जबकि किसी भी शायद किसी भी पार्टी में कोई व्यक्ति पंतारीश हाल तक अपने कद को इस तरह से पार्टी के अंदर नहीं रख सकता मैं एक ही उदान के साथ अब इन से बात करूँगा कि यह दो बार मेर रहे चंडीगर की और कॉंग्रेस के जो टेरिटर के वाइस प्रेजेंट फिर स्टेट के जरनल सेक्टरी और फिर यूथ कॉंग्रेस के परदेश अध्यक्ष भी रह चुके और आज जैसे पैंने शुरू में कहा कि आजकल अखिल बारती कॉंग्रेस क्रिमेटी के सदस्य हैं जो के बहुत ही बड़ा एक होदा है क्या बात है कौशल जी मैं आपका शुक्रिय अदा करता हूँ कि मेरे लिए आपने अच्छे शवदों का इस्तमाल किया है शायद मैं उतना लाइक भी नहीं हूँ उसके पर यह आपका बड़पन है कि आपने क्योंकि आप मुझे जानते हैं इसलिए मुझे मेरे बारे में यह कह रहे है कोई जादू की छड़ी नहीं होती जबसे मैंने कॉंग्रस जॉइन की है और मैं बहुत चोटी उमर में था 20 साल की उमर जी मेरी उस वकत और मैं कॉलनी में रहता था तो वहां संजे गांदी जी आये थे तो उन्होंने वहां एक शरमदान कैम्प हमने लगाया था चंडीग पर उठा के वहां तक वह ले के गए मेरा पहला दिन था और मैं उसी दिन से यह कहें कि मैं संजे गांदी जी से परसनली इंप्रेस हो गया और मैंने टै कर लिया कि अब क्योंकि संजे गांदी के बारे में था एक अग्रेसिव लीडर है और यूवा जो है हमेशा पसंद करत लेकिन मैंने पीछे मोड़के नहीं देखा और पीछे मोड़के नहीं मेचनत की है जो भी पद मिला ता कि अपने लगन के साथ मेचनत के साथ और पार्टी के साथ वफादारी के साथ किया और यही एक कारण था कि मुझे रप्द के बाद तरकी मिलती चली गई बिन्यों drys पिछे किया जा रहा जो वरना आपको कोई रस्क डी जा रही जिए अगरम ब्लॉक प्रेजिट बना तो मुझे डिस्टिक में वाइसप्रेजिड जल्दी आ गए अगर उसको जस्टिवाइड किया तो फिर मैं प्रदेश में जल्दी अगया पर देश में बी मैं जनल सेकेटरी था उसके आप पत्रकार थे तो आप देखते थे लिए कि कि अख्ष काम करने वाले आदमी को वह छोड़ना नहीं चाहता और यही एक कारण था कि मुझे आगे से आगे पद मिलते चलिए आप अपने बारे में जुरूर यह तो है कि आप कहेंगे मैं अच्छा काम करता हूं तब है लेकिन एक बात और भी तो आप देखिए कि आप जो मर्दी रहे प्रदान तो किसी ने नहीं बनने दिया आपको वह कारण य सही माइनों में समय होता है और ये ऐसी है कि आदमी ने ही बनना है चंडीगड में दो चीज़े ऐसी है जिसमें मैंबर पार्लिमेंट भी एक ही बन सकता है और अद्यक्षकी भी एक ही है तो ये नहीं है कि Lowman मेरे से कोई कम थे मेरे से जाजा थे तब ही उनको मूँका मिला ह चोदरी पुपाल सिंग्ग का मुकाबला मैं नहीं कर सकता है विनोज शर्मा जी चंडी करके देक्ष रहे बहुत अग्रेसिव देक्ष माने जाते हैं पहुन बंसल जी खुद देक्ष रहे तो मैं इनसे अपने आपको कभी बड़ा नहीं माना नहीं आपकी बात को बीच में मैं इसलिए में रहा हूं कि आपके ठीक है यह जो नाम लिए हैं इसमें तो कुछ चक नहीं है कि वो सक्षियत हैं बड़ी हैं रही हैं लिए प्रदीप शावड़ा आपके सीनियर है क्या देखिए जब प्रदीप शावड़ा जी बने उस वक्त शायद मैंने बहुत कि मुझे पार्टी ने जो मैं नहीं मतलब दो वार शाद किसी को जनरल सीट पर अभी तक नहीं बनाया में तो आए हैं दो दो बार लेकिन मेरे लिए यह बहुत था उस वक्त मैं समझता था कि अगर मुझे दो वर पाद मिला है तो यह प्रदान का पद किसी और को भी मिल ज से यहां जब चंडीगड़ पूरी तरह से यूनिन टेरिटरी की टेरिटोरियल कॉंग्रेश नहीं होती थी एवन हाफ डिवाइड़ थी कुछ एरिया नरायंगड़ मनिमाजा वाला साइड ता या उदर खरणक साइड साउथ एरिया जो चंडीगड़ का है तो उसमक्त से अगर जब कोई राम सिंग जट भी रहे परदान रहे कुछ एरिया के और शामलाल गुपता रहे उसके बार्दस्मन शिंग आए बपाल सिंग यह सारे जो आपने परदानों को देखा है आपको किसका पीरिड जो है श्वरने पीरिड लगता है कि बहुत अच्छा उस आजम और लोग उनके पहरावे की उनके काम करने के तरीके की एक दिल से इज़त करते थे जी और उनकी देन जो है आज जो गाउं है बचे हुए बाइस गाउं यह चौदरी बपाल सिंग की देन है जो उन्होंने इंद्राजी से कहके हाथ पकड़के चंडीगड में ये काम करवा की अफसरों को दबा की रखना है उनसे काम लेने है वह उनका एक जिम्यवारी बनती है पावन बंसल जी के साथ भी मैं काम किया उन्होंने उनका एक और तरीका सा काम करने का जो आज के लोग चाहते हैं जी शराफत प्यार से बोलना एक अपना लुक देनी शहर में कि वो ब बाद में ये लगा है कि वो पार्टियों मीटिंग में मिलते रहें लेकिन जितने दौलतराम जी ने तो पार्टी को घर घर तक पुचा दिया उनकी तो सादगी और लोग बरकरों के बीच में बैठना उनके साथ घुल मिलके बात करना ही और जो मेरा आपने जिकर किया कि मे सैने आठेक करो उनके बारे में करो बुच्राम जी से जो मैने सीखा है ये वह जब दौलतराम जी मारी पार्टी के वाइस्प्रेजिडेंट से तब भी आल-पार्टी मिटिंग को सारी पार्टीयां उनसे प्रजाइड करवाती थी तो आप जगर उस जैसे आदमी के साथ क और उनसे कुछ ना कुछ मैंने सीखा है यह मैं किसी को छोटा या बड़ा नहीं कहा सकता पर कुछ ने बहुत कंट्रिबूट किया है अपनी उमर के साब से बनोज जी और पवन पांसराव जी यंग प्रधान रहे प्रदीप छावड़ा जी यंग हैं तो कंट्रिबूशन सब उठें हैं तो आपका अनुभब जैसा है गाउं का यह सारा आप जानते हो परिवेश कैसा होता है और क्या-क्या उनकी गाउं की जरूरते होती हैं तो हम इसी बात से हम अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं कि एक टाइम था कि चंडीगर के पहले गाउं अलग पिलकुल गाउंधी ने दिया पंचयति राज करते हैं चाला कि पुराना परणा कि वह नहीं है है जो आँट लोग हैं या दलितलो हैं में उपर उठाने की बात पंचयतों को परशाशन में उनकी भागेदारी करने की जो बात ती वह आज जो प्रिश्टिशन है उसमें क्या है कि पं करन ये है कि हमने भी अपने समय पर गाउं रखे पर हमने पंचायतों को अधिकार बराबर दी है और जब अमेंडमेंट हुई 74 अमेंडमेंट राजी उदांदी जी ने की उसमें तो सारे ज्यादा दे दिये थे वो कोशिश की हमने के रखे और पिछली बार पर साशन ने जब मैं मेर था तो एक दबाव था मेरे उपर जी चठी आई कि जी आप इन बाकी गाउं को मर्ज कर दो तो मैंने उसमें बना कर दिये था कोवनर साब से लेकिन उसमें एक तरह का थ्रेट था कि अगर आप ये रेजुलेशन पास करके नहीं भेजोगे तो हम कार्परेशन के खल देनाल कट्टा बंदेना मैंने ऐसा कट्टा बंदा गड्डे के साथ कि अगर वो मानते तो गाउं की हालत बहुत बढ़िया हो जाती नहीं मानते तो मर्जर नहीं हुआ दोनों चीज़े हो गई लेकिन अब भरती जनता बाटिया वाई इन्हों ने वह 11 शरते सारी उड़ा कर दिया इस वकत जो गाउं मर्द हुए हैं उनका कोई वाली वारस नहीं है एडमसेशन ने अपला जाड़ लिया कि हमने तो कार्परेशन को दे दी हैं वह जाने और कार्परेशन कहती है कि अभी हमारा वहां कांसलर नहीं है पंचैते थी तो पंचैते भांग हो गई कोई से फट की विवस्ता नहीं की उसमें मैंने जो शर्त रखी थी पहले कि यो गयरा शर्ते में एक थी यह कि आने वाले समय में दस साल कार्परेशन को डिमस्टेशन फञ़ देगी गाउं की डूएलमेंट के लिए और उनके नमाइनों को म्योस्पल कार्परेशन में हम नॉमि शर्ते बिना कियो इन्होंने मर्ज करके बेज़ दी अब गाउंवाले बेजारे तड़ रहे हैं अब उनको कोई पूछने वाला नहीं है तो यह स्थिति अब और खराब हो गई उनके सुहाज जी इसे हम अपनी बाद प्रश thing नहीं है इन्ह psychology बाद इसके बारे में आगे कि उनका बज़ट का क्या होगा कर्प्रोरेशन के आमजन के क्या साधन होगे ये बातित हम जारे रखेंगे लेकिन अभी हम आपको दिखाना चाहेंगे सुबाश चावला की जो राजनितिक जीवन यात्रा है उसके कुछ दृष्ष है बड़े जो सीनियर जो नेता है पुराने रहे हैं और इनके युवा काल से लेकर तो देखिए थोड़ा हम आपके सां हुआ है तो सुभाजी आपने भी बात की है कि गाउं के रिपर्जेंटिटिव नहीं होते या बजट की बात आप कर रहे हो जो कॉर्पोरिशन का बजट है जो आमदन के साधन होते थे पहले तो यह था जमीने उकायर हो रही है बेच रहे हैं उसका आ गया तो अब तो यह पिछले दि कर्पोरिशन देना चाहेंगे प्रशाशन को यह जो सेंटर तक बात पहुंचे के कार्पोरिशन को कैसे मजबूत किया रहे और इसमें जो ड्यू एलेक्टेड रिप्रेजेंटेशन है घाउं तक जमीन तक तो कैसे हो उसके कुछ सुजाब भी दे आप देखिए जो चंडी कड़ी होती है मेंबर पारलीमेंट वो चंडीगड में बीजेपी की मैंबर पारलीमेंट हैं वो कड़ी नहीं बन पाई पिछली तरम भी यही रहा हाला तो बहुत बुरी halत है एक साल हो गया है वो नजर ही नहीं आए ऐक क्या है क्या कारण है कौन लजर नहीं है अप लाम लिए किर्ण खेर जी मैडम जो इस वक्त की मजूदा सांसित है एक कड़ी होती है मैं जब हम थे मेर तो एक सिस्टम हमने सब कांवर्स के मेर ने बना लिया था कि हम नुमबर दिसंबर के महीने में ही पावन बनसल जी को ऐज मेंबर पारलिमेट बता देते थे कि आने वाले साल के हमें पैसा इतना चाहिए ये हमारे प्रोजेक्ट हैं ये इसको पास करने है तो बनसल जी जाके फानेस मिनिस्टर से और प्लैनिक कमिशन में दोनों में बात कर लेते थे और जब हमारा वहां से पैसा आता था तो हमें पैसे की तंगी नहीं होती थी रादर हमारे पास हर साल आठ से दस प्रसेंट पंदरा प्रसेंट की बढ़ोतरी के साथ 96 से जब से पावन बंसल जी जिली दिर रही अब क्या हालात हो गई है कि जब से 2014 से सेंटर गवर्मेंट में मोदी जी की सरकार आई है इनोंने कोई नीती नहीं बनाई है क्या है चंडीगड कारपरेशन में हर साल 200 क्रोड़ का कट लगना शुरू हो गया बढ़ोतरी तो क्या होनी थी 200-500-200 रुपे का और साथ में कहा देते हैं कि यह हम कटर लगा रहे हैं अपने टैक्स लगाओ जबकि एक बड़ी थोड़ी लंबी बात हो जाएगी लेकिन लोगों के लिए समझना बहुत जरूरी है केंदर सरकार ने एक दिल्ली फनाइस कमिशन बनाया हुए जो दोनों द 30% हिसा काम का वह मििंसपल कार्परेशन कर रही है औरि तीन फिजन का जो चंडी का डैनेशन की जो कमाई है उसका 30% कार्परेशन को देना ही देना है जहाए कि इस वक्ट एस्टीमेटिड जो आमदन है कार्परेशन की वह 3,000 करोडर प्या है गिसके नजदीग है 2003 में 13 मे मेर बना था तो मैंने उसके लेटर लिक के पता कराया था उसके बाद आप जी एस्टी बगारा और ये करके तो नेच्चरल बिजनस बढ़ता है तो तीस परसेंट वाली बाद तीस परसेंट पे जब अगर तीन हजार क्रोड है तो नो सो क्रोड रुपया बनता है शेर हमारा हैं आपके गरांट शावद गल्थ इस्तमाल करती है गोवर्मेंट जी गरांट वो होती है जैसे 900 क्रोड के अलग मिलनी है हमें अब क्या है ढ़ा के सरकाार दे रही है ॉस लख जींसीजन ने वहाँ बात करनी है intended कमें लिज़ iniciar मेर्ट से बात करनी है और मुझे तो लगत क्या कभी उन्होंने एक्ट नी पढ़ा, या वो इस तरफ चलना नहीं चाते, या अपनी मैडम किरन खेर जी को समझाना नहीं चाते, एक चीज जो मैं जानता हूँ मैं, कि इन सारी चीजों की जानकारी अगर किसी को बीजे पी में है, तो वो सतपाल जान जी को है, क्योंकि व प्राजनीती है उनके आपस में कोई एक दूसरे को वह सफल होता है नहीं देखना चाहता है उनकी आपस में बन्ती नहीं है टंडंग साव जैन साव यह सारे मैडम को इस बात का पता नहीं वह फिलम डॉस्ट्री से आई हैं ग्लैमर योग है उनका उन चाहिए हमारा बनता है अगर आज 900 क्रोड रुपया सरकार दे दे और उसके बाद सेंटर गवर्मेंट की स्कीमों की हमें दो डाइसो 300 क्रोड रुपय की ग्रांट और मिलती है अगर 1200 क्रोड रुपया मुश्पल कार्परेशन को मिल जाए तो चंडी गड़ को पैरिस बनाने में बहुत देर नहीं लगे क्या कमिया क्या है क्या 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 कि पैसे कहां इवर्स्ट करना चाहते हैं अगर आप आप वाज मेर हो जाई चंडी गड़ में इसवक्त सबसे बड़ी प्रॉलम पानी की है उसके रेट क्यों बढ़ाए इन्हों ने इसलिए बढ़ाए ना कि इनके पास पैसा नहीं थीक है पानी के रेट बढ़ाने पड़े, पारकिंग के आप देख लीजिए, क्या हाल है इस वक्त, कोई ऐसी जगा है आपको चंडी गड़ में जहाँ आप बिजार्स गर से निकलें और आपको शॉर्टी हो कि मुझे गाड़ी ख़ड़ी के जगा मिल जाए, दूसरी बात, कितने ब परीज अपना इलाज कर ले, आप डिस्पेंसरियों में जाएंगे, आपको एस्परिन की गोली तक नहीं मिलती, स्कूलों की कार्पोरेशन के अंदर प्रैमरी स्कूल आये थे, आठ स्कूल हम उनको डिकलेर कर चुके हैं, डेंजरस बिल्डिंग, कि कभी भी गिर सकते हैं, कोई उनका तरफ देखने लिए कि पैसा नहीं है उनके पास, करमचारियों की सैलरी देने के लिए टाइम से पैसा नहीं है, 6-6-3-3 मीने जो सवाई करमचारी हैं, उनकी सैलरी लेट हो रही है, तो यह चीज़ें सारी हैं, चंडिगड के, जैसे आब दूसरे मान लीजिए, स्मार्ट सिटी डेकलेर कर दिया इसको, 2014-15 में किया था, बीस तक यह स्मार्ट सिटी बन जाना चाहिए, ता पांस साल का था, आज कहीं नामों निशानी स्वाई स्मार्ट सिटी के दफ्तर की बिल्डिंग बनने के, या स्टाफ भरती करने के, मुझे चंडिगड में एक च जनुरी में होगा, लेकिन मेर का जनुरी में होगा है, तो आपकी कॉर्पोरेशन में आ जाते हैं, दिसंबर के बाद से चलो अगले साल, तो ये चीजें जो है, आप कह रहे हो, पानी के रेट बढ़ा दी है, ये कर दिया, वो कर दिया, तो क्या आप इसको दुबारा से रि का ड्यू शेर बिल जाए, और वो शेर लेना कोई मुश्किल नहीं है, हम अगर बीजे पिया चाहे तो कोट में जाके भी अपनी पिया डालके इसको पैसे को ले सकती है, ये ड्यू शेर है कार्पोरेशन का, और एक्ट के अंदर प्रवीजन है, एक्ट को कोई वायलेट नह क्या सकता हूं, इन्होंने काउसेस लगा दिया, चंडीगड में जब कैटल रखना मना है, आपको पूरा अर्बन एरिया हो गया है, जब एक तरफ आप कह रहे हैं कि चंडीगड में कैटल नहीं रख सकते, तो आप लोगों के उपर काउसेस लगा रहे हैं, आपने सीवरेस जो हम हमारे टाइम में दस रुपे सीट थी, हम दस रुपे सीट लेते थे आपके घर में जितनी टॉयलेट है, जितनी आपके सीट है, दस रुपे लेते थे बाद में एक टाइम में बीस रुपे गिया, आज इन्होंने पानी के ऊपर थर्टी परसेंट कर दिया, मान लीज कि जो आफीसर जाते हैं जब बजेट बे होती है अफसर होममनिस्ट के सामने यससरी कह सकता है नोसर नहीं कह सकता थीक है तो हम फोयजी जो प्रौब्रेम की जो आपने पता ही आप लेकिन एक बड़ी दुर्भा के पूर्माबाद कह सकते हैं आपके चिंडीगड कहने के लिए यूनिन टेरिटरी या और भी यूनिन टेरिटरी होती है लेकिन यहां पर ठीक है विदानसवा या कोई ऐसे एलेक्टर कोई बाडी नहीं है एक ले देकर एक एडवाइजरी कमेटी बनाई जाती थी उसका भी कोई नाव निशान नहीं नज करते रहें आपके जो चंडीगड पशासन के साथ तो अब जो पहले चीफ कमिशनर का यहां पर एक उदा होता था और अब एक मूव ऐसी भी सुनने में आ रही है कि पहले बादर साब थे उनकी वज़ए से इंफलेंस था इसलिए एडवाइजर जो पंजाब का राज्यपा है इसमें क्या बदलाव चाहते हैं ताकि यहां पर पर प्रशाशल यहां पर कॉर्परेशन यहां पर पूरा एड्मिस्टेशन जो है वो अफसर शाही चलाती है लोगों को पर मेरे अगर इनको सपष्ट शब्दों में कहूं तो यहां लोगतनतर नहीं है चंडीगड के अं तो आप नहीं चाहते हैं कि यहां पर के पूरा सेट अप एक रिप्रेशन टीटिव हो अलेक्टर देखें कोशल जी यह सवाल आपने बड़ा मुश्किल किया और इसका जवाब देने भी थोड़ी मुश्किल आ रही है कारण इसका सरफ एक ही है कि अभी तक यह यह यूनल कंदु खिड़ा आपको जानते हैं बड़ा मशूर गाउं गाउं तो जब तक कोई इसका फैसला किसी स्टेज पे नहीं आता कि चंडीगड को पर्मानेंट यूनल ट्रेट्री बनाया जाए और फिर हरेना और पंजाब को दोनों को अपनी अपनी राजधानी बनाने के और सेंटर की सरकार हमेशा से किसी स्टेट को नराज करना नहीं चाहती नहीं नहीं यह देखिए मैं आपको बात कर रहा हूं यह तो आपकी सारी पार्टियों का डवल स्टेंडर है बिल्कुल मैं आप से पिर कह रहा हूं कि जब तक चंडीगड का अगर पंजाब के डाले कि तो कुछ और बिल्कुल मैं आप से बिल्कुल मैं सहमत हूं इस बात के कि इस नहीं है यह मामला के इंदर सरकार का और पंजाब हराना का जब तक हल नहीं होता तब तक चंडीगड का यह पर्मानेंट यूटी डेकलेर होने के बाद ही आड्मिस्टेटर धाचाब कर सकते हैं अभी तो शोर इस बात का भी पड़ता है कि इतने आई एस चंडीगड से क्यों सेंटर से लाए जा रहे हैं जबकि उस एग्रिमेंट के मदाविक साठ चाली की रखनी थी कि साठ परसेंट पंजाब के आएंगे और 40 हर्याना के होंगे दोनों स्टेटों आपने सु नहीं है जिए जॉइंट केपिटल ऑफ पंजाब अधरयाना है तो इसमें यही एक हलात है हाँ जहां आपने बात कही वह बहतर अल्टरेटव था कि चीफ कमिशनर की पोस्ट होती है उसका कारण यह था कि वह पोस्ट गौवर्नर साब की पोस्ट से थोड़ी जूनियर पोस देना है उसको लिख के पहले भेजो यह करो और आदमी तो राजभौन का डरता है गेट पे नहीं जाता तो वह अच्छा है अगर यह चीज यहां रवाइब हो जाए कि चीफ कमिश्ट की पोस्ट हो जाए और अडवाजरी काउंसल को और फेक्टिव बना दिया जाए जो प सब्सक्राइब कर लिए पहले तो किसी पूरी टेनियोर निकल गई और नर्सकी को मिटिंग नहीं होई तो यह चीजें थोड़ी बड़े लेवल की हैं चंडीगड कॉंगर्स इसमें कोई रोल नहीं दा कर सब्सक्राइब करते रहते हैं और कई बार यह अपना कोई ना कोई वीडियो भी जारी करते रहते हैं तो आपको इनके एक दो वीडियो की दिखाते हैं आपको जड़ा सुनिए कैस्ति क्या है को वास्ट्राइब करना चाहता हूं मैं समयता हूं कि चंडीगड के बहुत से लोग इसका सामना कर रहे हैं आज सुबा ही जब मैंने मेरे अपना बिजली का बिल आया तो उसको देखते ही मेरे होश उड़ गए जो पिछले कई बरसों से जो पानी बिजली का मेरा बिल आता था बिजली का खास करके वो ज्यादा से ज्यादा जब रेट बड़े तो साथ 8000 पे तो महीने का बिल आता था एक आज बार 10,000 पे तक पहुंचा लेकिन जो आज मुझे बिल मिला, वो 26,000 पे का मिला, कि ये समस्या सिर्फ मेरी नहीं सब की है, एक दोस्त ने मुझे बताया कि मैं तो दो कमरे के मकान में रहता हूं और सबेरे मेरी वाइफ नौकरी पे चली जाती है और मैं दुकान पे आ जाता हूं, तो मेरा बिल भी 21,000 प की मीटिंग हूई वो वर्चुल होती रही और उस पे अक्सर कांसलरों की ये शकायत थी कि इस मीटिंग का पुफाइदा नहीं हो रहा, वो अपनी बात पूरी नहीं कह रहे है, बात इस हद तक आगे बढ़ गई कि भारती जन्ता पार्टी के इसी पार्शलों ने अपने ही मेर द्वारा बलाई हुई वर्चुल मीटिंग का बाइकोट कर दिया, ये तहास में शायद कभी नहीं हुआ कि कोरम इस वज़ा से पूरा ना हुआ हो कि रूलिक पार्टी के सदस्यों ने ही मीटिंग का भैशकार कर दिया, अधकल देश में एक बहुत ही गमगीन और बहु कि इस कान ने कर पूरे देश को हिला के रख दिया है। वहीं पर करमेशन ग्राउंड है, वहीं पर मुसलिम भाईयों के लिए ग्रेवियार है, क्रिस्चन के लिए है, गउशाला है, तंपिंग ग्राउंड है, गार्वेल प्लांट है, तो ये सभी चीजे मिलके आसपास के दो-तिन किलोमेटर एगिया जिसमें 38 वेस्ट, डेड़ मैं सुवाजी आप से जो स्वाल कर रहा था, कि आपने बड़ा बताया दूसरी पार्टियों दुबारें के भारती जनता पार्टी की में आपस में फूट है, लिरा ही जगने, तो आपकी पार्टी कौन से दूर्द हुली है, आपकी पार्टी, आज कल तो एक नया आपने ब में पार्टी को लोगों को भेजा, करीब करीब दो जो सीनिर आदमी उनको भी भेजा है, कि ये मसले जो इस वोकित तीन चार है, पहला निजी गर्न वाला मामला है, दूसरा हाउजिंग का मामला है, जो मकानों के बहुत पहले इंपलाईज ने पैसे जमा करा दिये थी, सथाई करमचारी अंदोलन कर रहे हैं, जिसमें सारा शेर एफेक्ट करता है, और चौथा एक जम कंपनी है, जो यहां आके जो अस्थाई करमचारी आ, टेंप्रेरी उनको बर्ती करती हैं, और बर्ती करने से पहले ही एक मीने की तिनका अंडर हैं, इनके बातों को चाहते है पॉर्टल है उसके अंदर जो रिजिस्टर ठेकेदार होगा वही यहां पर आगे टेंडरल दे पाएगा अब देखिए बंबे की कंपनियां आगे यहां पर काम कर रही है यहां के लोकल ठेकेदार थे अगर कोई उनको शकायत थी तो डरते भी थे कि हम गलत काम ना करें तो अ सिर्फ इस बात पे नहीं रिला यह करए कि हमने परेस एक स्टेटमेंट जारी कर दी क। इसत्ना मेरा था कि हमें उन WITH उन एंबारी से जो लड़ाई लड़े हैं उनके साहर जाकर खड़ए होना चाहिए जो कर्म चारिएों गढ़ा हैं उन्हें जीनका मिलें उनके बदाग क करें उनके बात को लेके गवर्नर साहब एडवाइजर साहब और डैपनी कमिश्टर जो जो कंसर्म नाफिसर हैं और जहां तददर हो सके तो हमें उनको कनूनी साहता भी देनी चाहिए कि वो लड़े यह बाते मैंने उठाई थी और में पार्टी हित में था कि हमने कार्पोरे अपना नजरिया होता है कि यह लेटर कहीं अक्षेप किया गया है यह उनके विरुद्ध है एक बड़े भाई के नाते छोटे भाई को सलाथ ही हो एक की आपनी यह काम करना है सीनर के लिए वो मेरे छोटे भाई की तरह हैं मैं उनको समाजक तोर पर भी मैं चोटा भाई मानता हूं तो एक सलाह थी उसमें और कुछ नहीं करते हैं समप करने से पहले सुभाजी से इस देश की जो आज की परिष्ठितियां राजनितिक समाजिक आपसमें जो कहते हैं न देश चाहें कि आप अपने दर्श को को देखिए भारत वर्ष में अनेकता में एकता यही भारत वर्ष की जो मलगूती है जी और इसको हमें काइम करने के लिए हर कुरबाने के लिए त्यार रहना चाहिए जो आज की मजूदा पार्टी या सरकार जो हिंदू मुसल्मान य ट्रिपल तलात के नाम पे एक कमुनिटी को दूसरी कमुनिटी से लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं यह चीजें आज उनको हो सकता है पार्टी को थोड़ा बहुत फौरी तौर पर फाइदा मिल जाए अर्दिका मिल रहा है मैं इसको बहुत लंबा नहीं मैं देश हमारे लि देश में जब आप यह कहते हैं कि सबका साथ सबका विश्वास और सबका साथ तो क्या मुस्लिम को हम अपने उस कैटागरी में नहीं मैं आपकी बात को बीच में थोड़ा से काट रहा हूं यह आपके सिराव तो बहुत अच्छे लग रहे हैं मुझे लेकिन कांग्रिस पा कि वोट आपने किरन खेर को नहीं देनी मुझे देनी है मुझे क्यों देनी है क्यों कि मैं हिंदू समराड हूं और यह जो एक धर्म की भावना होती है इसमें ना मैं तो कांगर्स ही हूं मैं इसलिए कर रहा हूं हमारे प्रवार तक बह गए कि पहली बार को देश में लीड कि जीए उनको स्केटागरी में रखके लेकिन आप कभी घुश्पैटिये कह देते हैं उनको कभी कोई बड़ा लीडर उठता है आप जो नहीं पुसंद तो आप पाकिस्तान चले जाओ कि पाकिस्तान ही क्यों कहते हो यह क्यों नहीं कहते है कि आप अमरेका चले जाओ आप मतलब क्योंकि पाकिस्तान ही दे मुसलिम कंट्री तो भावना को भड़का के राज करना देश को तोड़ने के बराबर मैं समझता हूं तो यह थे सुबास चावला जो चंडिगर्ड के एक जैसे जानिमानी हस्ती सक्षिए कॉंग्रेस पार्टी के बहुत ही वुरिष्ट न भी चंडिगर्ड में पिछले 45 साल से देखा जा रहा है खुमास जी आप हमारे स्टूडियम आए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार मेरी खुश कुसमती है कि आपसे बात करने का मापा मिल रहा है बहुत धन्यवाद थेंक्यू